नमस्कार, गुड इवनिंग फ्रेंड्स। पौधों के समुचित और तेज विकास के लिए उन्हें ज़रूरी पोषक तत्वों की हर समय ज़रूरत होती है। बात अगर ग्रीन प्लांट यानी कि हरे भरे पौधों की की जाए, जैसे money plant है, स्पाइडर प्लांट है, क्रोटोन है, तो इन पौधों को तो और ज़्यादा न्यूट्रिएंट्स की ज़रूरत होती है और इन न्यूट्रिएंट्स की पूर्ति हम फर्टिलाइज़र यानी कि खाद के द्वारा करते हैं। अच्छा फर्टिलाइज़र हर समय हर जगह नहीं मिलता, लेकिन कुछ ऐसे फर्टिलाइज़र आपके घर पर मौजूद हैं जो आपके इन पौधों को बहुत ही अच्छा कर सकते हैं। तो आज इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं एक ऐसा फर्टिलाइज़र जो बिल्कुल फ्री में और हर व्यक्ति के घर पर मिल जाता है। तो आप बने हो चैनल Ayurvedic Garden पर, मैं हूं आपका मित्र रविंद्र। चैनल पर पहली बार हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके इस वीडियो को लाइक करके एक बार अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर दें। तो फ्रेंड्स, हम बात कर रहे हैं हर घर में पाए जाने वाले फ्री के ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र की, जो कि आपके हर घर में मौजूद है, वो भी बिल्कुल फ्री में, और वो अब आपके सामने है। जी हाँ, ये दाल और कुछ चावल जो आप देख रहे हैं, ये तो हमारे यहाँ हर घर में आपको जो है मिल ही जाएंगे। आपके यहाँ या भारतीय परिवेश की बात की जाए या अन्य कहीं भी जगह की, दाल चावल सभी को पसंद हैं और सप्ताह में दो तीन दिन तो जो है खाने में हम दाल चावल बना ही लेते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको करना क्या है, कोई ऐसा काम ज़्यादा नहीं है जो आपके लिए परेशानी वाला हो। इसमें जब हम दाल चावल बनाते हैं तो उससे पहले हम दाल चावल या अन्य अनाज को जो है पानी में धोकर जो है साफ़ करते हैं। तो एक बड़ा सा बर्तन ले लीजिए, वो प्लास्टिक का हो, स्टील का हो या किसी का हो, कोई समस्या नहीं है। और दाल चावल को जो है आप साफ पानी में भिगो दीजिए और इन्हें लगभग पाँच दस मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दीजिए। फ्रेंड्स, जब हम दाल चावल को पानी में धोते हैं या ऐसे छोड़ देते हैं तो दाल चावल या जो अनाज होते हैं इनमें स्टार्च होता है और स्टार्च में बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो कि पौधों के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद हैं। तो जब हम दाल चावल धोएंगे तो जब कुछ देर बाद, जब पानी में पड़ने के बाद दाल चावल कुछ इस तरीके के हो जाएंगे और वो अपना स्टार्च जो है पानी में छोड़ देंगे, तो फिर आपको क्या करना है कि इस स्टार्च युक्त पानी को हम एकत्रित कर लेंगे। लेकिन एकत्रित करने से पहले एक दो बार आप अच्छे तरीके से दाल चावल को और साफ़ कर लीजिए और इस पानी को आप किसी अन्य बर्तन में जो है इकट्ठा कर लें। ये लीजिए। तो ये जो ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र आपको मिल रहा है ना, ये बिल्कुल निःशुल्क है और हम क्या करते हैं, इसे बेकार का समझकर फेंक देते हैं, जबकि हमें ऐसा नहीं करना चाहिए। अब आपको क्या करना है कि सिर्फ एक बार दाल चावल नहीं धोने हैं, आप दो तीन बार, जैसे हम सामान्यतः दो तीन बार दाल चावल तो धोते ही हैं, जब तक हमारे दाल चावल अच्छे तरीके से साफ़ ना हो जाएँ या जब तक हम संतुष्ट ना हो जाएँ, तब तक हमें इन दाल चावल को जो है अच्छे तरीके से धो लेना है। यहाँ पर केवल दाल चावल ही नहीं है, आप जो अन्य अनाज हैं जैसे गेहूँ है, बाजरा है या दूसरी दालें हैं, अरहर की दाल है, उड़द की दाल है, राजमा है, उनको भी अगर जब आप धोते हैं या जैसे दूध का बर्तन है उसका जो पानी होता है उसमें भी बहुत सारे पोषक तत्व होते हैं। इसके अलावा चाय जो हम फेंक देते हैं वो भी काफ़ी पोषक तत्वों से युक्त होती है। तो आप दो तीन बार जब चावल को दा, और दाल को इस तरीके से धोएँ, उसके बाद इस पानी को जो है एकत्रित कर लें। तो यहाँ पर बहुत सारे लोग हमसे ये कमेंट कर रहे थे क्या इस पानी को सिर्फ एक बार यूज़ करना है। एक्चुअली दोस्तों इसे पौधों पर आप फ्रेश यूज़ करें तो ज़्यादा बढ़िया है। इसे स्टोर मत कीजिएगा कि चार पाँच दिन रखें, ऐसा नहीं है, स्टोर मत कीजिए। जितना ये फ्रेश यूज होगा ना उतना ज़्यादा फ़ायदेमंद रहेगा। दूसरा प्रश्न हमसे किया था कि हम महीने में, सप्ताह में कितने दिन इसे यूज़ करें। तो फ्रेंड्स चलिए पहले हम इसे यूज़ करना बताए देते हैं, उसके बाद हम बताएंगे कि आप इसे कितना यूज़ कर सकते हैं। तो इसे यूज़ करने का बहुत ही सिंपल तरीका है, कुछ अलग से नहीं करना है। जैसे हम अपने पौधों में वाटरिंग करते हैं ना, पानी देते हैं, ठीक वैसे ही आपको इसमें अलग से पानी डाइल्यूट नहीं करना है। आप चाहें तो कर भी लें, लेकिन अगर आप इसे प्योर यूज़ करेंगे तब भी कोई भी नुकसान नहीं है। तो वाटरिंग के तौर पे सुबह या शाम जब भी आप पानी देते हो उस समय आप अपने पौधों में लगभग आधा लीटर, अधिकतम एक लीटर तक पौधे की मिट्टी के अनुरूप, यानी कि उसमें कितना पानी चाहिए उस हिसाब से आप सभी पौधों में ये अपना ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र देते रहिए। आप इसे स्प्रे भी कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा रिजल्ट आता है। तो मैंने, मैं कह रहा था कितना दे सकते हैं, तो आप महीने में इसे मन चाहे उतने समय तक दे सकते हैं, कोई समस्या नहीं है। लेकिन फिर भी दस पंद्रह बार दें, यानी कि हर दूसरे तीसरे दिन दें तो बढ़िया रहेगा। तो कमेंट करके बताइएगा अगर आप इसे यूज़ करते हैं, और वीडियो अच्छा लगा हो तब भी बताइएगा। धन्यवाद।